हेलो फ्रेंड्स, हमारे channel V S online tips में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। शहीद नंद कुमार पटेल विश्वविद्यालय रायगढ़ यानी कि रायगढ़ यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने वाले जितने भी फर्स्ट ईयर के कैंडिडेट हैं, जिन्होंने अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरा होगा, उन सभी कैंडिडेट का पहला मेरिट लिस्ट जारी हो गया है। सो दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं कि आप अपने मोबाइल से अपना मेरिट लिस्ट में नाम कैसे चेक करेंगे। इसके साथ ही college merit list में आपका नाम आ जाता है तो आपको एडमिशन लेने कब तक जाना है, कब कब क्या प्रोसेस कराएंगे, पूरी जानकारी आपको हम देने वाले हैं। इसके साथ ही college में एडमिशन जाने से पहले आपको सारे डॉक्यूमेंट्स को रेडी रखना होगा, तो आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं, अगर आपका नाम नहीं आता है तो अगला लिस्ट कैसे आएगा, पूरी प्रक्रिया आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। सो दोस्तों, अगर आप भी रायगढ़ यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हैं तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिए, पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आप यहां पर देख सकते हैं यह शहीद नंद कुमार पटेल विश्वविद्यालय रायगढ़ यानी कि रायगढ़ की ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पर आएंगे तो कहीं भी आपको मेरिट लिस्ट का ऑप्शंस नहीं देखने को मिलेगा, क्योंकि आपको बता दूं कि आपकी जो मेरिट लिस्ट है वह यहाँ पर यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर नहीं अपडेट होती है, बल्कि आपको सभी college के साइट पर जाकर देखना पड़ेगा। यानी कि जब आप ऑनलाइन फॉर्म भरे होंगे उस समय आपने जितने भी college सेलेक्ट किए हैं उन सभी college की जो है वेबसाइट को आपको बारी बारी ओपन करके आपको अपना लिस्ट चेक करना है। यहाँ पर आपको बता दूं कि आपका ऑनलाइन फॉर्म है यहाँ पर जो है सोलह जून से स्टार्ट हुआ था, जिसमें आप आठ जुलाई तक ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए यहाँ पर डेट दिया गया था। इसके बाद यहाँ पर दस जुलाई को आपका पहला मेरिट लिस्ट जारी कर दिया गया है। दोस्तों, जिन सभी कैंडिडेट का नाम पहला मेरिट लिस्ट में आ जाएगा उन सभी कैंडिडेट को यहाँ पर तक अपने जो है college चले जाना है और उस college में आपको एडमिशन ले लेना होगा। इसके बाद इस पेज में जैसे ही आप नीचे आते हैं अट्ठारह जुलाई को आपका सेकेंड मेरिट लिस्ट है वह जारी कर दिया जाएगा। अगर फर्स्ट लिस्ट में आपका नाम नहीं आता है तो सेकेंड लिस्ट और यहाँ पर आगे भी थर्ड लिस्ट जारी होने वाला है। पहले जो है एडमिशन की प्रक्रिया खत्म हो जाने के बाद यहाँ पर जो है सेकेंड चरण की एडमिशन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी, जिसमें आपको नया जो है रजिस्ट्रेशन करने को भी यहाँ पर सुविधा दी जाती है। सो इस प्रकार से यहाँ पर पूरा शेड्यूल्स है। अब चलिए बात कर लेते हैं कि हमें अपना मेरिट लिस्ट में नाम कैसे देखना है, यानी मेरिट लिस्ट कैसे चेक करेंगे। इसके लिए आपको अपने मोबाइल के ब्राउजर को ओपन कर लेना है। ऑनलाइन एडमिशन फॉर्म भरते समय जो college आपने सिलेक्ट किया हुआ है बारी बारी सभी college के यहाँ पर नाम लिख के सर्च कर देना है। जैसे यहाँ पर मैं बात करूँ टी सी एल कॉलेज के यहाँ पर, तो आप जो है गवर्नमेंट टी सी एल कॉलेज लिख के सर्च करेंगे। जैसे ही सर्च करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर जो लिंक आ गया है, आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। जैसे ही क्लिक करेंगे हमारे सामने इस प्रकार से जो है टी सी एल कॉलेज का जो ऑफिशियल वेबसाइट है ओपन हो जाता है।
इस पेज में जैसे आप नीचे आएंगे यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन बार में आपका लिस्ट देखने को मिल जाता है। यहाँ पर देख सकते हैं click here for all notification यानी नोटिस लिखा हुआ आ रहा है। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो सभी नोटिस यहाँ पर आपको शो हो जाएगी। दोस्तों इस नोटिफिकेशन में आप देख सकते हैं B S C maths group, B com, B A, D C A सभी के यहाँ पर मेरिट लिस्ट आया हुआ है। आप जो भी कोर्स में अपना फॉर्म अप्लाई किए हुए हैं उस कोर्स के नाम के आगे आपको यहाँ पर क्लिक करेंगे। जैसे आप क्लिक करेंगे आपका मेरिट लिस्ट है वह डाउनलोड होकर ओपन हो जाता है। जिन जिन कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ है यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर परसेंटेज वाइज मेरिट लिस्ट निकाली गई है। सबसे पहले general candidate, O B C, S C, S T, इस प्रकार से यहाँ पर जो है कटअप लिस्ट जारी किया गया है। यहाँ पर आपको देख लेना होगा, अगर आपका नाम आया हुआ है तो आपको एडमिशन लेने जाना है, अगर आपका नाम नहीं आया हुआ है तो आप सेकेंड लिस्ट का वेट करेंगे, थर्ड लिस्ट का वेट कर सकते हैं। इसके साथ ही दोस्तों बहुत सारे college का जो है लिस्ट अभी वेबसाइट पे नहीं आया हुआ है, उस कंडीशन में आपको college जाना होगा। college के जो सूचना पटल है वहाँ पर सभी जो है मेरिट लिस्ट जो है चस्पा कर दिया जाता है। अगर दोस्तों आप M M R P G college Champa का मेरिट लिस्ट देखना चाहते हैं तो आपको वेबसाइट पे नहीं मिलेगा, बल्कि उसे हम Telegram ग्रुप में अपने दे दिए हैं। डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से आप हमारे Telegram ग्रुप को ज्वाइन करें। वहां पर आपको जो है पूरी लिस्ट दे दी जाएगी। उस लिस्ट में आपको अपना मेरिट लिस्ट और नाम चेक कर लेना होगा। इसी प्रकार से अगर आप रायगढ़ में अपना ऑनलाइन फॉर्म भरे होंगे तो वहाँ पर केजी college का आप जो है मेरिट लिस्ट देख सकते हैं। आपको केजी college लिख के सर्च कर देना होगा, यहाँ पर वेबसाइट आ जाएगी, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर नोटिफिकेशन पर यहाँ पर फ्लैश हो रही है। आप यहाँ पर देख सकते हैं दस जुलाई को आपका मेरिट लिस्ट जारी कर दिया गया है। अब जो भी कोर्स में अपना एप्लीकेशन फॉर्म डाले होंगे उस कोर्स को आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना होगा। जैसे सिलेक्ट करेंगे हमारे सामने इस प्रकार से मेरिट लिस्ट है वह आ जाता है। दोस्तों यहाँ पर जो है आपको एडमिशन लेने जाने से पहले क्या क्या डॉक्यूमेंट रेडी करके रखना है उसके बारे में यहाँ पर कंप्लीट जानकारी इस नोटिफिकेशन में आपको देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले डॉक्यूमेंट की बात करें तो जब आप ऑनलाइन फॉर्म भरे होंगे उस ऑनलाइन फॉर्म का आपको प्रिंट आउट करा लेना है और उसमें आपको सेल्फ अटेस्टेड करना होगा। इसके साथ ही आपके जो ऑनलाइन फॉर्म के साथ एक रसीद आती है उसको भी आपको जो है प्रिंट आउट करा लेना है। इसके बाद कक्षा दसवीं, बारहवीं और दोस्तों यहाँ पर जो स्थानांतरण प्रमाण पत्र यानी आपका टी सी और सी सी यानी कैरेक्टर सर्टिफिकेट लगने वाला है। इसके साथ ही अगर यहाँ पर माइग्रेशन की ज़रूरत है तो आपको माइग्रेशन सर्टिफिकेट भी लगने वाला है। अगर आपके पढ़ाई में गैप हो गया होगा तो यहाँ पर आपको जो है गैप सर्टिफिकेट भी लगने वाला है। जितने साल का आपने गैप किया होगा उतने साल का आपको गैप सर्टिफिकेट भी बनवा लेना है। इसके साथ ही S C, S T, O B C candidate के लिए जाति प्रमाण पत्र और यहाँ पर छत्तीसगढ़ निवास कैंडिडेट के लिए यहाँ पर निवास प्रमाण पत्र यानी रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट भी लगने वाला है। अगर आप दिव्यांग कैंडिडेट हैं तो आपको जो है पी डब्ल्यू डी की सर्टिफिकेट लगने वाली है। इसके साथ ही आधार कार्ड का आपको फोटोकॉपी लगने वाला है जिसमें आपको सेल्फ अटेस्टेड करना होगा। इसके साथ यहाँ पर वोटर I D आपको लगने वाली है। ये सारे सर्टिफिकेट की लिस्ट है। इसके साथ ही आपको कम से कम दो पासपोर्ट साइज का फोटोग्राफ्स भी लगने वाला है। सो दोस्तों ये सभी डॉक्यूमेंट की लिस्ट हैं। एडमिशन लेने जाने से पहले ये सभी डॉक्यूमेंट्स को आपको रेडी करके रख लेना होगा।
इसके बाद जैसे ही इस पेज में नीचे आएंगे यहाँ पर आपको मेरिट लिस्ट देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर अलग अलग कैटेगरी वाइज मेरिट लिस्ट जारी की गई है। इस प्रकार से आप चाहें तो सभी college का मेरिट लिस्ट इस प्रोसेस को फॉलो करते हुए आप देख सकते हैं। दोस्तों अगर किसी college का मेरिट लिस्ट साइट में अपलोड नहीं हुआ होगा तो उस कंडीशन में आपको college जाकर ही मेरिट लिस्ट देखना होगा।